Hello friends, welcome back to my channel. मैं reshutyagi आज आपको बने हुए गले को किस तरह से कटिंग करनी है बताऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, जब हमारे सूटों में ना गले बने हुए आते हैं तो उनको हम किस तरह कटिंग करते हैं यही कंफ्यूज रहते हैं। तो इसको आप बिल्कुल आज बहुत अच्छे तरीके से कटिंग करेंगे। तो देखिए, जो ये मेरा जुड़ा हुआ गला है, मैं इसको इस तरह से इसकी silai निकाल दूंगी। यहाँ से मैंने इसको इस तरह से निकाल दिया है, ऐसे ही मैं इधर की तरफ निकाल दूंगी। तो दोनों तरफ निकालने के बाद अब मैं इस आगे वाले कपड़े को फोल्ड करूंगी। सिर्फ मुझे आगे वाले कपड़े पे ही निशान लगाने हैं, कटिंग करनी है। चाहे मैं आगे का गले पे निशान लगाऊं या पीछे पे, हमें रखना वही है, चेस्ट का फोर, कमर का फोर और हिप का फोर। तो देखिए यहाँ पर आप एक सीधी लाइन खींच लीजिए, यहीं से ही आप तीरा और इस तरह से मुड्ढा। तो ये मैंने यहाँ पर जैसे चेस्ट है फोर्टी तो आधा इंच प्लस, इसी तरह से ही कमर, कमर का मैंने चौदह पे लिया है और यहाँ पर हिप का जो है वो मैंने इक्कीस इंच पे लिया है। तो जो कमर है वो अड़तीस है, तो वो भी हमारा आधा इंच प्लस करके ही आया है। हिप में फोर्टी सिक्स है तो उसमें भी इसी तरह से ही आधा इंच प्लस किया है। तो जो भी आपका नाप हो ना, तो फ्रेंड्स उसमें इसी तरह से ही आप फोर करके और उसको आधा इंच प्लस करेंगे, क्योंकि अगर आप देखिए नाप सबका अलग-अलग होता है। आपको मेन एक फॉर्मूला लेना है कि जो भी नाप है उसका फोर प्लस आधा इंच, कमर का फोर प्लस आधा इंच और हिप का फोर प्लस आधा इंच। मैं सब हर वीडियो में अपने में यही बताती हूँ। तो आप इसी तरह से ही ऐसे ही कटिंग कर देंगे। तो ये जो ना, जो मेरा और कपड़ा बचा हुआ था, इसको मैं दोबारा से फोल्ड करूँगी और मैं फोल्ड उतना ही करूँगी जितना मेरे आगे के suit की चौड़ाई है। तो इसके ही अकॉर्डिंग मैं इसको बराबर फोल्ड कर दूँगी, क्योंकि मुझे एक्स्ट्रा कुछ नहीं रखना है। जितना मेरा आगे का पीस था सेम वही मैं पीछे का पीस कट करूँगी। यहाँ पर आप गले का निशान अगर आपको बुकरम का बनाना है तो आप बुकरम का बनाएंगे तो इसकी कटिंग नहीं करेंगे, बुकरम पे निशान लगा के बना लीजिए। और अगर आपको पट्टी वाला बनाना है तो आप इसमें यहाँ पर कटिंग कर देंगे। पीछे का आर्म होल मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है और इस तरह से मैं इसकी कटिंग कर दूँगी।
यहाँ पर मेरे इस suit की कटिंग हो गई है। गला आप अपने अकॉर्डिंग रखेंगे, जैसे मुझे ढाई इंच चौड़ाई इसकी और गले की जो लंबाई है मुझे नौ इंच रखनी है। तो आप जैसे छः इंच है तो छः इंच पे निशान लगाइए, आठ इंच है तो आठ इंच पे निशान लगाइए, नौ इंच पहनना है तो नौ पे लगाइए। तो आप अपने अकॉर्डिंग गला रखेंगे। गला हमेशा तिरछा ही रख के कट करेंगे इस तरह से। फ्रेंड्स, ये गला ना जितना आपको गला चाहिए उसमें आपको आ, उतना ही रखते हैं, इसको बढ़ा के नहीं रखते हैं, क्योंकि जो पट्टी है वो हमारी पट्टी लगेगी तो हमारा आ, जो एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा तो गले में आ जाएगा। ये जो मैंने लिया है ना, ये पौन इंच मेरा तिरछा जाएगा, क्योंकि नहीं तो आर्म होल ना थोड़ा आपने देखा होगा साइड से कपड़ा इकट्ठा सा हो जाता है तो बहुत ही अजीब लगता है। तो इसलिए इसको आधा इंच अंदर की तरफ करके और आप इसमें सिलाई लगा देंगे, इससे सही से आपकी फिनिशिंग आएगी और सही हो जाएगा। ये मेरा कट गया है। अब जो साइड में मेरा कपड़ा बचा था इसमें मैं अपनी बाजू निकालूंगी। बाजू के लिए इस तरह से मैंने डबल तह लगाई, फिर एक बार और तह लगाई। तो मैंने इसको चार बार फोल्ड किया। जब हम फोर फोल्ड कर लेंगे ना तो उसके बाद जितनी आपकी लंबाई है बाजू की उसमें आपको डेढ़ इंच मोड़ने का और आधा इंच ऊपर सिलाई का। तो पाँच इंच की बाजू चाहिए मुझे जैसे, तो मैं साढ़े पाँच रखूँगी। यहाँ पर एक सीधी लाइन खींच लीजिए, तो ये मेरा मुड़ने का हो गया और ऊपर बाजू। यहाँ पर आप इस तरह से ढाई इंच का निशान लगाएंगे और इधर की तरफ से आप इधर तीन इंच का और ऐसे शेप कर दीजिए। फ्रेंड, जब बाजू की कटिंग करते हैं ना, हमेशा पेपर पे कटिंग करनी सीखनी चाहिए, इससे सही रहता है और अच्छे से प्रैक्टिस भी हो जाती है। तो यहाँ पर इसको कट कर देंगे जिससे कि मेरा ये मुड़ने का आ जाएगा। तो मैं तो अपनी सिलाई में लड़कियों को यही बताती हूँ कि आप पेपर पे प्रैक्टिस करें, लेकिन आपको समझ में कपड़े पे ही आएगा, पेपर पर नहीं आएगा। इस तरह से बाजू जो मेरा suit है उसको मैंने ऐसे फोल्ड करके निशान लगाया, यहाँ मेरी फिटिंग आ जाएगी। नीचे जितनी आपकी गोलाई है उस पर निशान लगाएंगे और फिटिंग कर देंगे। नहीं तो आप चेस्ट का फोर और माइनस आधा इंच इस तरह से भी फिटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, मेरी वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, मेरे वीडियो को शेयर कीजिए। नमस्कार।